हेलो गाइस, स्वागत है आपका Eduagile में। तो टोक्यो के ओलंपिक में भारत ने जर्मनी को पाँच चार के औसत से हराकर इकतालीस साल बाद ब्रॉन्ज जीतकर अपनी जगह बनाई है। 1980 में गोल्ड जीतने के बाद 2020 tokyo olympic में मेंस हॉकी टीम ने मेडल जीता है। तो आज हम इंडियन हॉकी फेडरेशन के बारे में थोड़ी सी जानकारी देखेंगे। तो भारत ऐसा पहला नॉन यूरोपियन देश था जिसे इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन में शामिल किया गया था। एफआईएच रैंकिंग के हिसाब से देखें तो इंडिया थर्ड, बेल्जियम सेकंड और ऑस्ट्रेलिया फर्स्ट रैंक पर आते हैं। इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन का हेडक्वार्टर लुज़ेन स्विट्जरलैंड में स्थित है। अब अगर हम भारतीय इतिहास की बात करें या भारतीय इतिहास को देखें तो भारतीय टीमों ने सुरक्षित रूप से अपनी पकड़ बनाकर 12 मेडल्स आज तक हासिल किए हैं, जिसमें से 8 गोल्ड मेडल हैं, जो कि बाकी सारे नेशंस से ज़्यादा हैं। ओलंपिक में भारत ने 1908 में और 1920 में भाग लिया था, जिसमें से 1928 में गोल्ड जीतकर उन्होंने अपनी जगह बनाई और तब से लेकर 1960 तक इंडियन मेंस टीम का परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा रहा और उन्होंने 6 गोल्ड मेडल्स और जीते। साथ ही साथ 1975 का हॉकी वर्ल्ड कप भी भारत ने जीता था। अब भारतीय टीमों का इतिहास देखें तो 1928 में जयपाल सिंह जी की कैप्टनसी में गोल्ड पदक हमने हासिल किया था। 1932 में लाल सिंह बोलचारी जी की कैप्टनसी में, 1936 में ध्यानचंद जी की कैप्टनसी में, 1948 में किशन लाल जी की कैप्टनसी में, उन्नीस सौ बावन में केपी सिंह जी की कैप्टनसी में, 1956 में बलबीर सिंह जी की कैप्टनसी में, 1960 में कैप्टन लेस्ली की कैप्टनसी में सिल्वर मेडल हमने हासिल किया था। 1964 में चरणजीत सिंह जी की कैप्टनसी में और 1980 में कैप्टन वासुदेवन जी की कैप्टनसी में हमने गोल्ड मेडल हासिल किया था। जिसके बाद 2020 के ओलंपिक में ब्रॉन्ज भारतीय टीम के नाम आया है और हमारे कैप्टन थे कैप्टन मनप्रीत सिंह जी। ये जीत हमें बताती है कि धैर्य और लगन किसी को भी फर्श से अर्श तक पहुंचा सकता है।